जब अकेले में कामवासना हावी हो तब क्या करे? देखो भाई, कामवासना कभी भी किसी समय आ सकती है। ये बात बिल्कुल गलत है। अगर आपको कामवासना परेशान कर रही है तो उसके जिम्मेदार आप खुद हो। आपके अंदर कभी भी बेवजह उत्तेजना पैदा नहीं होगी। आप कहाँ गलती कर रहे हो वो केवल आप ही को मालूम है। अगर मैं उदाहरण दूं कि आप वो गलती कहाँ कर रहे हो तो आप दिन भर मोबाइल स्क्रॉल कर रहे हो, कुछ ऐसे रोमांटिक वीडियो को देख रहे हो और हर पराई स्त्री के प्रति सोच पवित्र नहीं है और नहीं आप अच्छे भोजन कर रहे हैं। इन सब चीजों से बेवजह हमारे अंदर कामवासना जगती है। अगर एक बार किसी भी तरह आपके गलती से उत्तेजना पैदा हुई तो आप खुद को रोक नहीं पाएंगे। अगर आपका सेल्फ कंट्रोल कमजोर है तो अगर आप किसी तरह भी दबाने की कोशिश करेंगे फिर भी पाँच माइनस दस दिनों में वीर्यनाश हो जाएगा। इसलिए अपने मन को कंट्रोल में रखो। थोड़ी सी छूट देने पर आपका मन ही आपको कहीं ना कहीं फंसा देगा। मैं बार बार कहता हूँ, ध्यान और योग किया करे। अगर आप पाँच मिनट शांति से नहीं बैठ सकते हैं तो फिर आप कैसे दो घंटे की क्लास में बैठेंगे? आप अभी क्यों इतना बेचैन हो? जब शादी होगी तो आपकी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। देखो मेरे भाई, अभी आप जवानी का समय पोन हस्तमैथुन नशे करने में बर्बाद कर दोगे तो अपना करियर कब बनाओगे? खुद की औकात बनाओ भाई, एक दिन मर जाओगे, कोई नहीं पूछेगा। तुम्हारे सपनों को कोई और पूरा नहीं करेगा। जो पाना चाहते हो उसे पाओ। अपनी पर्सनैलिटी को बनाओ भाई। इस दुनिया में आए हो तो नाम कमाओ भाई, नहीं तो अपनी पूरी जिंदगी बुरी आदतों में बर्बाद कर दो। कोई तुम्हें जानेगा ही नहीं कि तुम कौन हो। देखो भाई, कामवासना कभी भी किसी समय आ सकती है। ये बात बिल्कुल गलत है। अगर आपको कामवासना परेशान कर रही है तो उसके जिम्मेदार आप खुद हो। आपके अंदर कभी भी बेवजह उत्तेजना पैदा नहीं होगी। आप कहाँ गलती कर रहे हो वो केवल आप ही को मालूम है। अगर मैं उदाहरण दूं कि आप वो गलती कहाँ कर रहे हो तो आप दिन भर मोबाइल स्क्रॉल कर रहे हो, कुछ ऐसे रोमांटिक वीडियो को देख रहे हो और हर पराई स्त्री के प्रति सोच पवित्र नहीं है और नहीं आप अच्छे भोजन कर रहे हैं। इन सब चीजों से बेवजह हमारे अंदर कामवासना जगती है। अगर एक बार किसी भी तरह आपके गलती से उत्तेजना पैदा हुई तो आप खुद को रोक नहीं पाएंगे। अगर आपका सेल्फ कंट्रोल कमजोर है तो अगर आप किसी तरह भी दबाने की कोशिश करेंगे फिर भी पाँच माइनस दस दिनों में वीर्यनाश हो जाएगा। इसलिए अपने मन को कंट्रोल में रखो। थोड़ी सी छूट देने पर आपका मन ही आपको कहीं ना कहीं फंसा देगा। मैं बार बार कहता हूँ, ध्यान और योग किया करे। अगर आप पाँच मिनट शांति से नहीं बैठ सकते हैं तो फिर आप कैसे दो घंटे की क्लास में बैठेंगे? आप अभी क्यों इतना बेचैन हो? जब शादी होगी तो आपकी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। देखो मेरे भाई, अभी आप जवानी का समय पोन हस्तमैथुन नशे करने में बर्बाद कर दोगे तो अपना करियर कब बनाओगे? खुद की औकात बनाओ भाई, एक दिन मर जाओगे कोई नहीं पूछेगा। तुम्हारे सपनों को कोई और पूरा नहीं करेगा। जो पाना चाहते हो उसे पाओ। अपनी पर्सनैलिटी को बनाओ भाई, इस दुनिया में आए हो तो नाम कमाओ भाई, नहीं तो अपनी पूरी जिंदगी बुरी आदतों में बर्बाद कर दो, कोई तुम्हें जानेगा ही नहीं कि तुम कौन हो। वासना को नियंत्रित कैसे करे? एक, जो अपने विचार को नियंत्रित रख सकता है उसको वासना कभी भी नहीं घेर सकती है। ये विचार ही है जो इंसान के अंदर उत्तेजना की लहरें उठाती है। जब आपके विचार शुद्ध रहेंगे तभी आपका मन पवित्र रहेगा। दो, हर रोज मेडिटेशन यानी ध्यान करें। योग और ध्यान भी जरूर करें, इससे हमारा मन शांत और पवित्र होता है। इसका अभ्यास जितना अधिक करेंगे हमारा मन ब्रह्मचर्य को लेकर मजबूत और प्रबल बनता है और हमारा मन जल्दी भटकता नहीं है। तीन, अपने जीवन का एक महान लक्ष्य निर्धारित करें। आप जो भी करना चाहते हैं उस चीज से आप भी खुश रहे और ये देखने की कोशिश करें कि मेरे काम से देश व समाज का कुछ भला हो रहा है या नहीं। जो भी चीज करे पूरे दिल से और विश्वास के साथ करे। चार, आध्यात्मिक या ब्रह्मचर्य से जुड़ी किताबें पढ़िए या फिर आप सेल्फ इंप्रूवमेंट से रिलेटेड कोई बुक पढ़ सकते हैं। अगर आप एक विद्यार्थी हैं तो आप अपनी पढ़ाई अच्छे से करें। विद्यार्थियों के लिए उनकी पढ़ाई भी ब्रह्मचर्य के बराबर है। पाँच, आपको अपने काम में व्यस्त रहना है, क्योंकि खाली दिमाग शैतान का घर होता है। इसका मतलब आप कुछ भी फालतू चीज में व्यस्त न रहे जिसमें आपका समय बर्बाद हो। केवल आप वही काम करें जिससे आपकी ग्रोथ हो। अगर आप इस लत से बाहर निकलना चाहते हैं तो कमेंट में यस लिखें।